Hello friends, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने library में मोस्ट इम्पोर्टेंट यानी कि इम्पोर्टेंट टॉपिक्स देखेंगे, यानी कि आज का जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसे देखेंगे। और ये जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं आपके library एग्ज़ाम के लिए, सभी एग्ज़ाम के लिए क्या है, वैलिड है। और इसी टॉपिक को यानी कि ये वो टॉपिक है जो कहीं ना कहीं दबे कुचले टॉपिक हैं या फिर एक तरह से वो टॉपिक है जो आपने यानी कि सिलेबस में पढ़ तो लिया है पर ये कहीं ना कहीं एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके सामने आते हैं। तो यानी कि आज क्या है टॉपिक नंबर थर्टीन और ये जो टॉपिक है आपके UGC NET और KVS, DSSSB, NVS, EMRS, RS librarian और Rajasthan and all over India, all India India librarian के लिए आवश्यक हैं। और कहीं ना कहीं आपको इन टॉपिकों को देखने के लिए इस तरह मिलता है, यानी कि ये टॉपिक कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है आप सभी का delivery Book Act के ऊपर, यानी कि delivery Book Act जो है वो कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए। और delivery Book Act कहीं ना कहीं ये मान के चलिए, delivery Book Act जो है वो आपको इसलिए पता होना चाहिए क्योंकि ये एक तरह से as a librarian, as a reader, as a writer आपको इसको जानना ज़रूरी है, एज ए पब्लिशर। ठीक है, अगर आपने ये नहीं जाना तो कहीं ना कहीं आप इन सब चीज़ों से एक तरह से दूर होते चले जाएंगे और अपने क्षेत्र में आगे नहीं, कभी भी नहीं बढ़ पाएंगे। और UGC NET वालों का कल पेपर है, यानी कल तेरह तारीख है, और सभी UGC NET वाले जो भी वीडियो देख रहे हैं, बेस्ट ऑफ लक। अपना admit card, pen, photo, ID, मतलब जो भी रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट है, यानी कि जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है उन्हें ज़रूर लेके जाइए। अपने यानी कि ड्रेस कोड के हिसाब से अपना ड्रेस पहन के जाइए। सब चीज़ें ध्यान से आप पहन के, यानी कि अपना ड्रेस, एडमिट कार्ड अभी रख लीजिए, जिससे आपको कल दिक्कत ना हो। चलिए, तो आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक यानी कि टॉपिक नंबर थर्टीन, और टॉपिक क्या है? Delivery, delivery book of book अधिनियम, ठीक है, यही तो है डिलीवरी ऑफ बुक अधिनियम। अब डिलीवरी ऑफ बुक अधिनियम कहता क्या है, कहना क्या चाहता है आपसे, यानी कि ये क्या कह रहा है, ये आपसे कहना क्या चाह रहा है, ये है क्या। पहले मैं आपको एक तरह से वर्बली समझा देता हूँ। देखो, delivery Book Act की कहानी मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ कि तीन भाई प्लस एक भाई, यानी कि तीन भाई एक, यानी कि तीन भाई एक साथ पैदा हुए थे, एक भाई बाद में पैदा हुआ। वो वाली कहानी आपने सबने सुनी होगी delivery Book Act में। अब वो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से कहानी है। आसान तरीके से याद करने के लिए वो कहानी बनाई गई थी। यानी एक तरह से अगर आप किसी भी चीज़ को याद करना चाहते हो तो कुछ कहानी बना लो, कुछ भी चीज़ जिससे आपको याद हो जाए, जो हार्ड चीज़ हो। देखो, delivery Book Act क्या है। delivery Book Act ये कहता है कि जितने भी क्या हैं हमारे इंडिया में किताबें हैं, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे एक्स वाई जेड कोई सी भी किताब हो, अगर वो छप रही है तो उसका यानी कि उसकी चार कॉपी क्या है, चार कॉपी यानी कि चार कॉपी चार library में जाएंगी, चार कॉपी चार library में जानी ज़रूरी है, जो कि आपकी कौन कौन सी हैं, तीन भाई वाली कहानी, अब कलकत्ता, मुंबई, चेन्नई और आपका दिल्ली। तो यहाँ पर यानी कि इन चार library में हर वो किताब आपको देखने को मिलेगी, हर वो न्यूज़पेपर देखने को मिलेगा जो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं delivery Book Act के तहत इनको भेजना ज़रूरी है। और ये भेजना कितने दिन में ज़रूरी है, थर्टी डेज़ में। अब चलिए आगे समझते हैं इसकी कहानी को थोड़ा सा और ब्रीफली। यानी कि delivery Book Act क्या है, यानी कि प्रत्येक प्रकाशन, देखो लिखूं या पहले आपको समझा देता हूँ, पूरा समझा देता हूँ, डिलीवरी एक्ट लिख देता हूँ बस, ठीक है, आप समझ जाओगे। Delivery Book Act क्या कहता है, ये कहता है कि जो भी प्रकाशन क्या कर रहा है, किताब छाप रहा है, उसे क्या करना है, विद इन थर्टी डेज क्या करना है, किताबों को इन चार जगह भेजना ज़रूरी होता है, जिससे क्या हो, इसकी एक तरह से एक तरह से जैसे आप क्या करते हो, अपना घर लेते हो या फिर अपना कुछ भी सामान आप बनाते हो, तो उसको क्या करता है, आप एक तरह से पेटेंट करा लेते हो, रजिस्टर करा लेते हो। तो वही क्या है, एक तरह से आप क्या है कि आप इन सब चीज़ों को बना रहे हो, उन इन सब चीज़ों के बारे में बताने के लिए, क्या करने के लिए, इन सब चीज़ों को दर्शाने के लिए आप क्या करते हो। अब इसके बारे में लिखिए, मैं आपको लिख के बता देता हूँ थोड़ा सा ज़्यादा, अगर ब्रीफली बिल्कुल समझना है तो आप जो मेन वीडियो है उसको भी देख सकते हैं, चैनल पर पढ़िए। यानी प्रत्येक प्रकाशक, शॉर्ट वीडियो में इसलिए थोड़ा सा कि आपको पता चल जाए, जिससे आपको क्वेश्चन पता चल जाए। प्रत्येक प्रकाशक delivery delivery of book Books Newspaper, आपको बहुत से जाने ये भी लिखा मिलेगा delivery of book and newspaper अधिनियम, क्योंकि इसकी कहानी। अच्छा एक चीज़ और रह गई है मेरी, अभी आपको लिखा के अंतर्गत, अभी बताता हूँ मैं आपको, अंतर्गत अपने प्रकाशक सॉरी प्रकाशन की चार प्रति या तीस दिन के भीतर अपने व्यय पर नियम सॉरी नियम के अनुसार, यानी नियम के अनुसार चार पुस्तकालय या फिर लिख लीजिए library में भेजता है। अब जो क्या है, यानी इसकी कहानी कहाँ से शुरू होती है, इसकी कहानी शुरू होती है 1954 से, यानी कि सबसे पहले आता है 1954, यानी कि 1954 जो है अमेंडमेंट जो है, अमेंडमेंट से पहले वाली, यानी कि इसमें क्या है 1954 की कहानी आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले आपको 1954 की कहानी पता होनी चाहिए। जब 1954 की कहानी समझ में आ जाएगी तो कहीं ना कहीं आपको आगे की चीज़ भी समझ में आएगी जब आप 1954 की कहानी समझ लोगे। यानी 1954 की कहानी क्या कह रहा है कि इसमें जब आया था, यानी कि एक्ट आया था, आया 1956 में क्या हुआ, अमेंडमेंट हुआ, यानी कि संशोधन हुआ, ठीक है, संशोधन हुआ। अब क्या है, यानी कि आपसे ये डेट पूछे, ये डेट यानी ईयर पूछे तो आपको पता होना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें जो आपका कि क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे KVS में एक बार पूछा गया था इससे कि चार कॉपियाँ कौन, यानी कि ये कितनी प्रतिलिपि है, जैसे याद नहीं आ रहा मुझे, हाँ, प्रकाशक द्वारा पुस्तकालय अधिनियम के तहत एक पुस्तक की कितनी प्रतियां भेजी जाती हैं, ये क्वेश्चन था वो। तो उसमें क्या था, चार, यानी कि चार प्रतियां भेजी जाती है। आपको लिखना है चार प्रतियां, जो अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। अब चार प्रतियां भेजनी, अब चार प्रतियां भेजनी कहाँ कहाँ है वो भी पता होना चाहिए। क्यों भाई, चार प्रतियां भेजनी है, आपको भी कभी जरूरत पड़ जाए तो आपको भी तो पता होना चाहिए। सबसे पहले देखिए पूर्वी क्षेत्र में, क्षेत्र के लिए, पूर्वी क्षेत्र के लिए राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता, कोलकाता। ठीक है, दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा बताइए, अभी मैंने आपको बताया था सारे पश्चिम में, यानी पश्चिमी क्षेत्र के लिए, के लिए एशियाटिक सोसाइटी, सोसाइटी मुंबई। फिर क्या आ जाएगा, नेक्स्ट आ जाएगा आपका उत्तरी क्षेत्र। अच्छा, उत्तरी क्षेत्र में आपको बाद में लिखूंगा क्योंकि फिर वो जो तीन भाई वाली कहानी है वो पूरी नहीं होगी। दक्षिणी क्षेत्र के लिए, दक्षिणी क्षेत्र के लिए पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण होता है, इसलिए मैंने आपको पहले यानी कि दक्षिण पहले लिख दिया क्योंकि आपकी वो कहानी जो है पूरी नहीं हो पाएगी। दक्षिणी क्षेत्र के लिए कैनमरा पब्लिक library Chennai. ठीक है, अब आती है उत्तर की बारी, यानी उत्तर क्षेत्र के लिए, के लिए दिल्ली सार्वजनिक पुस्तकालय दिल्ली। ठीक है, तो ये था क्या है, यानी अब तीन भाइयों वाली कहानी कहाँ से शुरू होती है। देखो ये जो है कहीं ना कहीं ये तीन भाइयों वाली कहानी, यानी ये जो तीन भाई हैं ये पहले के दौर पे आए, और बाद में क्या है, यानी कि ये जो तीन library हैं पहले बन चुकी थी, यानी कि पहले क्या है दिल्ली एक तरह से delivery Book Act के अंदर आ गई, और ये जो है यानी कि दिल्ली जो पब्लिक library आपकी वो बाद में आई थी। तो ये आपको और इससे जा यानी कि ये शॉर्ट वीडियो में अगर देखो, शॉर्ट वीडियो का मतलब ये है कि 10 से 12 मिनट में आपको चीज़ें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी। अगर इसकी पूरी वीडियो देखनी है तो चैनल पर पढ़िए, आप जाके delivery Book Act के नाम से सर्च करोगे तो आपको चैनल में मिल जाएगी। तो यानी कि ये जो चीज़ें हैं आपको पता होना चाहिए चार library के बारे में, चार यानी कि किताबें चार भेजनी होती है, तीस दिन के अंदर भेजनी होती है। तीस दिन के अंदर मैंने लिख दिया, सॉरी लिखिए थर्टी डेज़, यानी कि थर्टी डेज़ के अंदर तीस दिन के अंदर जाती है, यानी कि तीस दिन के अंदर तीस किताब, चार किताबें चार library में जाती है और अपने पैसों से भेजनी पड़ती हैं, ठीक है। और इसमें संशोधन और इसमें क्या है, पहले किताबें आई थी और फिर उसके बाद न्यूज़पेपर, इस तरह की चीज़ें भी इसमें इंक्लूडिंग कर दी गई संशोधन के बाद, ठीक है। ये थी। और आपको ज़्यादा ब्रीफली समझना हो तो इसमें क्या है, आप delivery Book Act में जाकर उस चीज़ों को समझ सकते हैं, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, वीडियो को ज़्यादा से Share करें। Thank you.